The zebra migration in Botswana. Zebra migration in Botswana. अब Botswana जो है वो कहाँ पर वाक़ है और ज़ेबरा की माइग्रेशन जो है वो पहले कभी नज़र आई है, नहीं आई है। ज़ेबरा एक बड़ा खूबसूरत सा जानवर है जिसके ऊपर जो है वो स्ट्रिप्स हैं। ऐसा जो है वो जानवर हमें कहीं और नज़र नहीं आता है। तो पहले तो कुछ हम फैक्ट्स जो हैं वो ज़ेबरा के देख लेते हैं। एक तो सबसे पहले ये कि ये जो सब जीनस है हिप्पो टाइग्रस उससे बिलोंग करता है और ये जो सबसे ज़्यादा जो चीज़ हमें इसकी जो है दूसरे जानवरों से और जो इसको डिफरेंट करती है वो है इसकी जो है वो स्ट्रिप्स, ये जो इसके ऊपर धारियाँ हैं वो, और इस जो है ग्रुप के दूसरे मेंबर्स जो हैं, ये जीनस इक्वस है, इसके दूसरे मेंबर्स जो हैं वो हॉर्सेज और एसेज हैं। ठीक है, अब हॉर्स जो है वो बिल्कुल ब्लैक है, बिल्कुल वाइट है, ब्लैक और वाइट है, ब्राउन है, ब्राउन और वाइट है, तो उनके अंदर स्ट्रिप्स नहीं है, एक पैटर्न स्पेसिफिक नहीं है, उसके अंदर अजीब जो है वो स्पॉटेड मोज़ेक सा पैटर्न है। तो लेकिन यहाँ तो नेचर ने ऐसे जैसे पेंटिंग के साथ उसकी ये लाइनें जो हैं वो ड्रॉ की हैं। यहाँ मुंह के ऊपर इस तरह से आ रही है, यहाँ कानों के ऊपर जा रही है, गर्दन के इर्द गिर्द ऐसे आ रही है। तो ये जो खूबसूरती है लाइंस की, स्ट्रिप्स की, बेसिकली इसको अपने जीनस के रेस्ट ऑफ द मेंबर्स से जो है वो बिल्कुल डिफ्रेंशिएट कर देती है। इसकी फैमिली जो है वो इक्विडी है और मैमल है, ये टेरेस्ट्रियल मैमल है। और एक एक जो है वो जो हमारी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है उसके अकॉर्डिंगली स्टेटस क्या है कि ज़ेबरा जो प्लेन ज़ेबराज होते हैं वो लीस्ट कंसर्न है, इसमें ग्रेवी ज़ेबराज हैं वो इंडेंजर्ड है, माउंटेन ज़ेबराज जो हैं वो वर्नरेबल है। इसका मतलब ये हुआ कि ज़ेबरा सिर्फ एक ही नस्ल का नहीं जो हमें नज़र आता है, बल्कि जो ज़ेबराज हैं वो भी बेसिकली तीन डिस्टिंक्ट टाइप्स के हैं। और जो इनका लाइफ स्पैन है वाइल्ड में, अगर आप इसे जो है वो कैद ना करें तो ट्वेंटी फाइव ईयर्स है कि जो है अगर ये माइग्रेट भी करता रहता है और जो है वो आपको नज़र भी आता है, अगर ये किसी का शिकार नहीं बनता तो एक तबई ट्वेंटी फाइव ईयर्स की उम्र पूरी करने के बाद जो है वो खुद ब खुद जो है कोई ना कोई वजह बनती है और उसके बाद जो है वो इसकी डेथ हो जाती है। माइट भी कोई बीमारी हो, जो है कोई और चीज़ हो, फिर उसके बाद वो आहिस्ता आहिस्ता जो है वो इवेंचुअली ख़त्म होगा। इसका वेट जो है वो टू हंड्रेड से फोर फिफ्टी के जी तक हो सकता है। बॉडी लेंथ यानी कि ये जो हमारी इसकी जो है वो ज़ेबरा की बॉडी लेंथ वो टू पॉइंट टू से टू पॉइंट फाइव मिली जो है वो मीटर तक है। टॉप स्पीड क्या है, कितनी तेज़ी के साथ भागता है, घोड़े से ज़्यादा तेज़ भागता है, घोड़े से कम तेज़ भागता है, तो सिक्सटी फाइव जो है वो किलोमीटर पर आवर इसकी जो है वो स्पीड है। हर्बीवोर घास खाता है और जो हैबिटेट है मीन्स रहता कहाँ है, जहाँ पे घास होगी, ग्रासलैंड्स होंगे, सवाना ग्रासलैंड्स होंगे, वहाँ पे ये पाया जाएगा।
अब Botswana कहाँ पे है, जो हमने पहले क्वेश्चन किया, और फिर ज़ेबरा की माइग्रेशन जो है या ज़ेबरा कितनी टाइप्स के जो हैं वो पाए जाते हैं। पहली बात तो ये कि थ्री डिफरेंट स्पीशीज़ हैं ज़ेबराज की, जो प्लेन ज़ेबराज हैं ग्रासलैंड्स में, वुडलैंड्स में, eastern and southern Africa, that is important. अब ये अफ्रीकन कॉन्टिनेंट का जो है वो एक हमने यहाँ पे जो है वो पिक्चर लगाई हुई है। यहाँ पे आप इसके लेजेंड्स देख सकते हैं। ये जो है वो बता रहा है डॉटेड एरिया कि हिस्टोरिकली ज़ेबराज यहाँ पे प्रेजेंट थे। जो डार्क ग्रीन कलर है वो बता रहा है कि ये करंट जो है रेंज है यहाँ पे अब पाए जाते हैं। और फिर जो है वो यहाँ पर के इंट्रोड्यूस्ड रेंज के ज़ेबराज को इन जगहों पर इंट्रोड्यूस किया गया है। यहाँ पर अगर आप गौर से देखिए तो ये वाले एरिया जो डॉटेड सारे हैं यहाँ पे इसका मतलब है हिस्टोरिकली पहले ज़माने में यहाँ ज़ेबराज पाए जाते थे। इसका मतलब है यहाँ पे पहले जो था वो ग्रासलैंड होते थे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जो है जो तब्दीलियाँ हैं इकोसिस्टम की वो होती रहती हैं। तो अब जहाँ जहाँ पर ग्रासलैंड रह गए हैं वहाँ वहाँ पे ज़ेबराज हैं। तो ये जो ग्रीन एरिया है ये सारे का सारा ये बता रहा है कि ये जो है वो ज़ेबराज यहाँ पाए जाते हैं। अब इसमें जो सबसे पहले जो प्लेन ज़ेबराज हैं वो कहाँ पर पाए जा रहे हैं, वो इस ईस्टर्न साइड पर और जो है वो सदर्न साइड के ऊपर जो है वो पाए जाएंगे। फिर है Grevy's zebras, they are found in dry semi desert areas of Kenya and Ethiopia. This one is Ethiopia, और ये जो ये चीज़ है इसको हॉर्न ऑफ इथोपिया कहा जाता है और ये इसके साथ कीनिया का मुल्क लगता है। तो ये वाला हिस्सा जो है यहाँ पर ये सेकेंड टाइप ऑफ ज़ेबराज पाए जाएंगे। माउंटेन ज़ेबराज, जैसा कि नाम से जाहिर है, lives in mountains and hilly habitat in Namibia, Angola and South Africa. यहाँ पे एंगोला है, इसके साथ नीचे नमीबिया है और ये वाला यहाँ पर जो है ज़ेबरा पाया जाएगा। अब अगर गौर से देख रहे हैं इन तीनों जगहों पे ज़ेबराज पाए जाते हैं, लेकिन तीनों की स्पीशीज़ जो हैं वो डिफरेंट हैं। और ये ज़ेबराज जो हैं ये native to eastern and southern Africa हैं, यानी कि ईस्ट में भी मिलेंगे, साउथ में भी मिलेंगे। ये नेटिव हैं इस अफ्रीकन कॉन्टिनेंट के। ये ज़ेबराज आपको कहीं और नहीं मिलेंगे, सिवाय ये कि हम इसको जो है वो बाकी मुल्कों में ज़ू के अंदर देख सकते हैं। तो ये एक बड़ा खूबसूरत ज़रा ज़ेबरा आपको नज़र भी आ रहा है। ये ज़ेबरा जो है वो ढेर सारे ज़ेबराज इकट्ठे हुए वो नज़र आ रहे हैं। ये एक और पिक्चर है जो कि आप एक एक ओवरऑल व्यू दिखा रही है कि जो है वो इथोपिया, कीनिया, एंगोला, नामीबिया, यहाँ पे ज़ेबराज पाए जाते हैं। But it is much more better कि जो उसकी हिस्टोरिकल बैकग्राउंड के साथ जो है वो बता रही कि ज़ेबराज कहाँ कहाँ पर और जो है पाए जाते थे और अब कहाँ तक महदूद हो गए। That is important. महदूद होने का मतलब है कि अब वो आ, हमें ज़रूरत है उन तमाम मेजरमेंट्स को लेने की कि ये ज़ेबरा की स्पीशी जो है ये कायम व दायम रहे, इनका नंबर जो है वो कम ना हो, ये खूबसूरती जो है वो आने वाली कई नस्लें इनको जो है वो देख सकें। यहाँ पे जो है वो आपको तीनों किस्म के ज़ेबरा, प्लेन ज़ेबरा और जो है वो ग्रीवीज ज़ेबरा और माउंटेन ज़ेबरा जो है वो देखने को नज़र आ रहे हैं। और गौर से जो है वो आपने देखना है कि क्या आपको इनमें कुछ फ़र्क नज़र आता है।
क्या आपको कुछ नज़र आता है इसमें डिफरेंस? गौर से देखिए, इसको गौर से देखिए, इसको गौर से देखिए, इसको गौर से देखिए। अगर यहाँ गौर से देखें प्लेन ज़ेबरा जो कि लीस्ट कंसर्न है, यानी इसका नंबर बहुत ज़्यादा है, इसके अंदर ये स्ट्रिप्स जो हैं वो चौड़ी हैं और स्ट्रिप्स के दरमियान ये चीज़ जो है लाइन, ये बहुत वाज़ेह हैं, ये स्ट्रिप्स क्लोज नहीं है। यहाँ पे ज़रा देखिए, स्ट्रिप्स क्लोज नहीं है। ये वाला जो है वो Grevy's zebra, look at this, यहाँ पे स्ट्रिप्स देखिए, नेचर ने कितनी जो है वो बारीकी के साथ स्ट्रिप्स बनाई हुई हैं। यहाँ पर आपको ये देखिए, इनकी ये वाली जो है ये डबल जो है वो डबल लाइंस जो हैं वो कितनी क्लोज हैं। यहाँ पे ये वाली लाइन देखिए, यहाँ पे ये लाइंस देखिए, यहाँ पे इस तरह से कर्व्ड लाइन नहीं है, नैरो नहीं है। Mountain zebra, look at this, यहाँ पर बहुत ज़्यादा चौड़ी स्ट्रिप है, यहाँ पे इतनी स्ट्रिप नहीं, यहाँ नैरो स्ट्रिप है, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको यहाँ सामने से नज़र आ रही हैं। इसका मतलब है जो, अ, जो वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर्स होंगे, जो वाइल्ड लाइफ रिसर्चर्स होंगे, वो इस जो पैटर्न है इसको देख के ज़ेबरा की स्पीशी को आइडेंटिफाई कर लेंगे कि which one zebra is this और ये जो है वो कहाँ पे पाया जाता होगा। अगर वो घूमता घामता अपने किसी, अ, दूर जगह पर आ गया है तो उसको जो है वो लोकेट करके उसकी ओरिजिनल रेंज में, ओरिजिनल जो हैबिटेट है वहाँ पे ले जाना बहुत ज़रूरी होगा।